दोस्तों, आज मैं बहुत ही खास एक औषधि पौधे के बारे में आपको बताने वाला हूँ। वो पौधा है तुलसी। तुलसी के बारे में आप लगभग परिचित होंगे क्योंकि वर्तमान समय में लगभग हर घरों में एक तुलसी का पौधा ज़रूर देखने को मिलता है। गांव में खासकर, अब शहरों में भी इसका प्रचलन खूब हो गया है कि हर घर में एक पौधा तुलसी का लगाएं, क्योंकि यह तुलसी औषधीय, खास औषधीय गुणों से भरपूर होने के साथ ही अपने आसपास के वातावरण को भी शुद्ध रखने में बहुत ही मदद करता है। तुलसी में बहुत सारे औषधीय गुण हैं, क्योंकि यह एक ही नहीं, दो ही नहीं, यह लगभग पूरे शरीर में जितनी भी प्रकार की बीमारियाँ होती हैं उसको न्यूनाधिक रूप से, कहीं कम कहीं ज़्यादा, सही प्रकार से ठीक करने में बहुत ही हेल्प करता है। ये यह प्राचीन काल से ही इसका उपयोग होता चला आ रहा है और वर्तमान समय में इसके कई सारे औषधियों में बनाने में इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, तुलसी के पांच प्रकार होते हैं, परंतु अभी मैं तुलसी के दो खास प्रकार के बारे में बात करूंगा। एक पहला है रमा तुलसी, जो हल्का भूरा कलर का होता है, और दूसरा कृष्ण तुलसी, वो है कृष्ण तुलसी जिसकी पत्तियां थोड़ी गाढ़ी रंग की होती हैं। तो हम लगभग कृष्ण तुलसी सभी घरों में देखते हैं, ज़्यादातर लोग कृष्ण तुलसी का ही उपयोग करते हैं और कृष्ण तुलसी ही लगभग सभी शरीर में जितने भी विकार होते हैं उनको ठीक करने में ज़्यादा लाभदायक होता है। तो आइए चलते हैं, आपको ले चलता हूँ तुलसी की तरफ। तो दोस्तों, ये है तुलसी का पौधा, ये है कृष्ण तुलसी। आप देख सकते हैं इसकी पत्तियाँ गाढ़े रंग की हैं, थोड़ा कृष्ण मतलब होता है काला, तो हल्के डार्क गाढ़े रंग की हैं इसकी पत्तियाँ। ये कृष्ण तुलसी है, देख सकते हैं आपको। ये है इसके पौधे, कृष्ण तुलसी है ये। इसको ये आंगन में लगा हुआ है। अब पत्तियाँ आप ध्यान से देख सकते हैं, लगभग हर आंगन में, हर घर आंगन में पाया जाता है। अभी मैंने आपको तुलसी का पौधा दिखा दिया, अब इसके बेनिफिट्स के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। दोस्तों, पहले जो बेनिफिट्स है इसका, ये वात, पित्त, कफ तीनों प्रकार के दोषों को नष्ट करने में यह बहुत ही लाभदायक होता है तुलसी। साथ ही आँख, नाक, कान, त्वचा, ये जो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं, इन पांच ज्ञानेंद्रियों को भी ठीक करने में बहुत ही मदद करता है। जैसे यदि आपके नाक से खून आ रहा है तो आप इसके तुलसी के रस, पत्तियों को पीस कर जो रस है उसको आप नाक में टपका सकते हैं, उसमें लाभदायक होता है। यदि कान में दर्द हो रहा है या फिर कम सुनाई देता है तो भी इसकी पत्तियों के रस को आप कान में टपका सकते हैं, उसमें लाभदायक होगा। साथ ही यदि आपके आँखों में स्वेलिंग या खुजली हो गई है तो भी, जैसे बच्चों को हम अंजना लगाते हैं, उसमें तुलसी की पत्ती के रस को पीस कर उस अंजने के साथ मिक्स करके आप लगा सकते हैं आँखों में, तो उसमें आँखों की खुजली और जलन या दर्द वो ठीक कर देगा। इसके साथ ही कहीं दाद खाज है आपके शरीर में तो भी हम यदि तुलसी की पत्तियों को चबा चबा के पीते खा लेते हैं, साथ ही उसकी पत्तियों को पीस कर हम वहाँ पे लेप करेंगे तो भी ये उसको ठीक करने में बहुत ही लाभदायक होता है। दोस्तों, तुलसी का एक जो सबसे खास फ़ायदा है वो है ये मौसमी बीमारियों को ठीक करने में बहुत ही लाभदायक होता है। जैसे जब भी मौसम परिवर्तन होता है, ठंडी से गर्मी या बरसात से गर्मी का सीज़न आता है या फिर बरसात से जब ठंडी का सीज़न आता है, तब अक्सर लोग सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला इससे पीड़ित, इससे संक्रमित हो जाते हैं, क्योंकि मौसमी बीमारियाँ लगभग सबको लगती हैं। तो इससे आप तुलसी के काढ़ा बनाकर पीते हैं तो उसमें बहुत ही लाभदायक होता है। ये हमारी इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है, जिससे ये मौसमी बीमारियाँ नहीं होती हैं। इसके अलावा यह फोड़ा, घाव, चर्म रोग, फुंसी, इन सारी बीमारियों को भी ठीक करने में बहुत ही लाभदायक होता है। जैसे आपको खुजली हो गई तो आप तुलसी के पत्तों को पीस कर उसमें लेप लगा सकते हैं, उसमें लाभदायक होगा। यदि कहीं कट जाता है, घाव हो जाता है, तब भी आप तुलसी के पत्ते को पीस कर वहाँ पे लगाते हैं तो भी ये उसके दर्द को ठीक कर देता है, उसके जो विस्पन होता है उसको दूर कर देता है। ये घाव को ठीक करने में बहुत ही लाभदायक होता है, ये संक्रमण से बचाता है। और दोस्तों सबसे खास जो फ़ायदा है, ये मस्तिष्क और स्नायु संबंधी रोग के विकारों को दूर करने में बहुत ही लाभदायक होता है। जैसे जिन व्यक्तियों की यादगार क्षमता कम है या जो बच्चे पढ़ने में कमज़ोर हैं, उसे याद नहीं होता है, तो आप सुबह रोज़ाना स्नान करने के बाद पाँच से सात पत्तियों को धुलकर रोज़ाना खाली पेट इसको खाएँ या बच्चों को खाने के लिए कहें और चबा चबा कर खाएँ और पानी पी लें एक गिलास। आप देखेंगे कि पंद्रह से बीस दिन में ही ये हमारे मस्तिष्क को यादगार क्षमता को बहुत ही तेज़ कर देता है। साथ ही हमारे सोचने समझने की क्षमता को भी ये बढ़ा देता है। साथ ही दोस्तों जैसे गठिया रोग हो गया, जोड़ों के दर्द हो गया, सिर दर्द हो गया, इन सब में भी ये बहुत ही लाभदायक होता है। जैसे आप दांत से पीड़ित हैं, कुछ लोग दांत से काफ़ी झेलते हैं, दांत काफ़ी दर्द होता है उन लोग। यदि आपका दांत बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो आप तुलसी और काली मिर्च को आपस में पीस कर, तुलसी के पत्तों को पीस कर जो गोला बना के छोटा छोटा उसको जहाँ पे जिस दांत पे दर्द हो रहा है वहाँ पे आप रख लें तो भी दांत के दर्द ठीक हो जाते हैं। यदि कीड़े हैं तो वो भी नष्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये अभी जितनी भी मैंने फ़ायदे बताए ये सारे कृष्ण तुलसी के बारे में मैंने बताया, जिसकी पत्तियाँ गाढ़ी होती हैं, लगभग हर घरों में पाया जाता है। दोस्तों रमा तुलसी के बारे में बात कर लूँ, इसकी एक जो सबसे खास फ़ायदा होती है, इसकी गंध तेज़ होती है और इसमें जो विष को दूर करने की शक्ति सबसे ज़्यादा होती है वो रमा तुलसी में होती है। इसकी पत्तियाँ हल्की भूरे रंग की होती हैं। जैसे कोई सांप डस लेता है तो उस जगह पे इसकी पत्तियों को पीस कर इसके रस को वहाँ पे टपकाने से कि दर्द कम हो जाएगा और साथ ही उसके विष का प्रभाव है वो कम हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से तुलसी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। मैंने यहाँ पे कुछ ही फ़ायदों को चर्चा किया है, कुछ ही फ़ायदों के बारे में आपको बताया है। तो यदि आपके घर में तुलसी है तो उसकी साफ़ सफाई और देख रेख कीजिए, और ये नहीं है तो आप बाहर से ले आइए या किसी पड़ोस से मांग लीजिए। आपके घर में तुलसी का पौधा जरूर होना चाहिए, क्योंकि इतने सारे औषधीय गुण होने की वजह से इसकी पूजा भी किया जाता है। इसको इसमें माना जाता है कि भगवान का वास होता है और यह हम जहाँ पे रहता है वहाँ पे शुभ माना जाता है। साथ ही वहाँ के एनवायरनमेंट को भी ये शुद्ध रखता है। तो बिल्कुल हर घर में एक तुलसी ज़रूर होना चाहिए, ज़रूर लगाइए आप। Thank you दोस्तों, thanks for watching.